Hello everyone, Shivshakti channel में आप सबका स्वागत है। आज जो मैं वीडियो बनाऊंगी वो Divine Femnine Ke Fear के ऊपर बनाऊंगी, क्योंकि Divine Femnine के अंदर फियर बहुत ज़्यादा होता है और ये बचपन से भी हो सकता है या हो सकता है बचपन में ना फियर हो, ये मिडिल एज में आया हो या मिडिल एज में भी ना हुआ हो, किसी कार्मिक पार्टनर के बाद आपके अंदर बहुत ज़्यादा फियर आ गया हो या डीएम के आने के बाद आपके अंदर बहुत ज़्यादा फियर आ गया हो। बट ज़्यादातर डीएफ के अंदर बचपन से ही फियर होता है, बहुत तरीके का फियर हो सकता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक डीएम को खोने का ही हो या अपने पार्टनर को खोने का ही डर हो, बहुत सारे फियर होते हैं, ठीक है। आ, फैमिली बहुत ज़्यादा डिसफंक्शनल होती है, लड़ाई झगड़े होते हैं, उसकी वजह से डीएफ बहुत डरी हुई सहमी हुई रहती है, या अपने करियर को लेकर बहुत ज़्यादा डरी हुई या सह-, सहमी हुई रहती है, या बचपन में कुछ ऐसी घटना घटती है जिसकी वजह से डीएफ अपना प्रेजेंट भी बहुत ही ज़्यादा फियरफुल जीती है, ठीक है। उसको अपना प्रेजेंट भी बहुत ज़्यादा कभी-कभी ऐसा लगता है कि वही फियर उसको बार-बार डरा रहा है, वही चीज़ें बार-बार रिपीट हो रही हैं, या कभी माइंड में आ गई तो बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाती है उन सब चीज़ों को लेकर, ठीक है। और कुछ ऐसा भी ना हो कि छोटी-छोटी चीज़ों से भी डर हो लग सकता है, जैसे कि मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो देखिए, मुझे अंधेरे से बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा डर लगता था, राइट। अंधेरे से और बिजली कड़कने से बहुत ज़्यादा डर, आप लोग रेजोनेट कर सकते हैं मैं जो डर बता रही हूँ। और, और जानवर में जैसे लड़कियों को होता है ना कि छिपकली से डर लगना, कॉकरोच से डर लगना, मुझे इन सब चीज़ों से डर नहीं लगता था। मुझे चूहे से बहुत ज़्यादा डर लगता था, मतलब आप समझ नहीं सकते, अगर वो सामने आ जाता था ऐसे पैनिक हो जाती थी, वो वहाँ होता था तो मैं पता नहीं कहाँ पर रुकती थी। और चीखना चिल्लाना इतना बुरी तरीके से मुझे बहुत ज़्यादा डर लगता था इन सब चीज़ों से। और, और जितना डरती थी मेरे भाई लोग भी मुझे और उतना डराते थे, कभी-कभी मैं रो भी जाती थी, मतलब इस तरीके का डर था, पता नहीं कैसा अजीब सा, वरना लोग पकड़ भी लेते हैं और बट अब नहीं है मुझे इस बात का डर, ठीक है। पहले था, मैं आपको बता रही हूँ, अभी जल्दी ही ये एक दो साल पहले की ही बात है, मुझे बहुत डर लगता था। दूसरा, मुझे लड़ाई झगड़े से बहुत ज़्यादा डर लगता था, ठीक है। अगर कहीं आपस में या कोई हस्बैंड वाइफ लड़ रहे हैं आस पास में ही, जैसे होता है ना पड़ोसी में, अ, पड़ोस में लड़ाई हो रही है, तो उनकी आवाज़ें जो होती हैं उनको सुनकर मुझे बहुत ज़्यादा फियर आना या एक एक तरीके से, अ, पैनिक हो जाना, ठीक है। इन सब चीज़ों को देख नहीं पाना, ठीक है, ब्लड को नहीं देख पाना, बहुत ही ज़्यादा, मतलब आप समझ सकते हैं कितनी बुरी हालत होती है जब आप या तो अनअवेकन्ड होते हो या dark night of the soul से गुजर रहे होते हो, या जब आपका dark night of the soul start होता है या अवेकनिंग स्टार्ट होती है, तो पास्ट की जो चीज़ें होती हैं, चाहे वो किसी भी तरीके का फियर हो, वो, आ, रिपीट होता ही होता है, क्योंकि डिवाइन चाहता है उस फियर को आप रिलीज़ करो, उस फियर से बाहर आओ, ठीक है।
तो ये मैंने अपने एग्जाम्पल दिए, इस तरीके से आप रेजोनेट कर सकते हैं कि आपके अंदर कौन सा फियर है, ठीक है। और जब डी डी एफ की अवेकनिंग होती है या डी एफ किसी कार्मिक पार्टनर में के साथ होती है तो वहाँ पर डी एफ को अपने पार्टनर को खोने का सबसे ज़्यादा डर होता है। डी एफ सोचती है कि ये पार्टनर चला जाएगा, मैं अकेली ही रह जाऊँगी, मेरा कोई लाइफ नहीं रह जाएगा, या मैं आगे जाकर क्या करूँगी, मतलब को डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा, पूरी अपने आप को किसी और के ऊपर डिपेंड कर देती है कि भाई जैसा आप चलाओगे मैं वैसे ही चलूँगी, आप मुझे गाली दोगे मैं गाली भी सुन लूँगी, आप जैसा करोगे वैसा मैं करूँगी, बट रहो मेरे साथ, जो कि एक लूज़र Divine Femnine की पहचान होती है, ठीक है। बट जो फुल अवेकन Divine Femnine होती है वो इन सब चीज़ों को बहुत पीछे छोड़ देती है और उसका जो नया रूप होता है उसको देखकर भी लोग हैरान रह जाते हैं, चाहे वो आपके कार्मिक पार्टनर हो, चाहे वो आपके डीएम हो, चाहे वो आपकी फैमिली हो, ओके। तो जो डीएफ होती है फियर से बहुत ज़्यादा डील करती है, आपके काउंटर पार्ट भी फियर से डील करते हैं, उनके थोड़े फियर अलग तरीके के हो सकते हैं। पहले डीएफ बहुत ज़्यादा डरती है, फिर हो सकता है, हो सकता नहीं होता है कि डीएम आपसे बात करने से डरने लगे, उन्हें कॉल करने से डर लगने लगे, आपसे बात करने के लिए डर लगने लगे, बट जब वो अवेकन होंगे आपको इग्नोर नहीं कर पाएंगे, वो बात करेंगे ही करेंगे, फिर चाहे कुछ भी हो, ठीक है। और जैसा कि आपको आपने सुना होगा कि डीएफ, एक एग्जाम्पल दे रही हूँ, या मैंने भी बहुत सी वीडियो देखी कि आपको ऐसा नहीं सोचना है, अगर आपने ऐसा सोचा तो ऐसा ही हो जाएगा, आपने अगर ऐसा सोच लिया कि मेरी जॉब चली जाएगी, ठीक है, एक एग्जाम्पल दे रही हूँ, और आपने कहीं सुन लिया कि नहीं ऐसा नहीं सोचना, डी एफ जैसा सोचती है वैसा ही मैनिफेस्ट हो जाता है, और आप लो वाइब्रेशन में हो, आपने सोच भी लिया और आपको एक डर आने लगा कि अरे मैम ने तो बोला था कि सोचना नहीं, अगर मैंने सोच लिया तो मेरी जॉब चली जाएगी, और हो सकता है उस टाइम आपकी जॉब चली भी जाए, तो आप ये सोचोगे कि मैंने ऐसा सोचा इसलिए मेरे साथ हुआ, अगर मैं ऐसा नहीं सोचती तो मेरे साथ ऐसा नहीं होता। सी देखिए, आप बचपन में साइकिल सीखते हो या किसी भी एज में साइकिल सीखते हो, ठीक है, आप गिरे बिना कभी भी साइकिल नहीं सीख सकते, आप एक बार ज़रूर गिरोगे। कुछ लोग होते हैं एक बार गिरने पे ही सीख जाते हैं और कुछ लोग चार पांच बार साइकिल से गिरने के बाद ही सीखते हैं, पर गिरते ज़रूर हैं। साइकिल आपको तभी आएगी जब आप गिरोगे, ठीक है। तो ये आपका फियर नहीं है, ऐसा नहीं है कि आपने पहली बार साइकिल पकड़ी और ये सोच लिया कि नहीं मैं बिना गिरे ही सीख जाऊंगा, नहीं, आप गिरोगे ज़रूर। अगर आप ये भी सोचकर साइकिल सीख रहे हो कि मैं कभी नहीं गिरूंगी, मैं गिरूंगी ही नहीं, तो आप वहाँ पर गलत हो, क्योंकि गिरोगे तो आप ज़रूर पहली बार अगर साइकिल सीख रहे हो, ठीक है।
और जब आप सीख जाओगे फिर आप सोचोगे नहीं मैं गिर जाऊंगी, गिर जाऊँ, तब भी नहीं गिरोगे, क्योंकि आपने साइकिल सीख ली है, आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ गया है। तो ऐसे ही आपकी इस जर्नी में जो आपके अंदर की निगेटिविटी है, आप सोचोगे कि मैं ऐसा सोचूंगी तभी ऐसा हो जाएगा, या और अगर मैं ऐसा नहीं सोचती तो मेरी जॉब नहीं जाती, ठीक है। नहीं, वो आपका फियर था जो डिवाइन ने सरफेस पर लाकर रिलीज़ किया। अब हो सकता है आपको उससे अच्छी जॉब मिल जाए या आपको कहीं डिवाइन और कहीं सेटअप करना चाहता हो, वो चीज़ आपके लिए अच्छी नहीं है, बट आपने उससे रेजोनेट कर लिया कि मैंने गलत सोचा, मैनिफेस्ट कर लिया, मुझे नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि ये माइंड है, माइंड कभी भी कुछ भी सोचता रहता है, हम इस पर जोर नहीं लगा सकते, ठीक है, इसको रोक नहीं सकते। तो लो वाइब्रेशन में चीज़ें मैनिफेस्ट नहीं होती हैं, ठीक है। आप जो सोच, लो में भी हाई वाइब्रेशन में भी, आप लो में अगर आपने सोच लिया कि डीएम मुझे ब्लॉक कर देगा और आप बार बार देख रहे हो कहीं ब्लॉक तो नहीं कर दिया, कहीं ब्लॉक तो नहीं, वो ब्लॉक भी नहीं कर रहे हैं, बट आपके अंदर फियर है। क्यों है? क्योंकि वो कहीं ना कहीं वुंड बन के आपके अंदर बैठा हुआ है, उसको आपको रिलीज़ करना है। ये चीज़ अगर आपके अंदर आ रही है, ठीक है। और कुछ केस में ऐसा भी होता है कि आपने सोचा कहीं डीएम मुझे ब्लॉक ना कर दे, ब्लॉक ना कर दे, वो सच में ब्लॉक कर देता है, ठीक है। तो डिवाइन यहाँ पर आप साइकिल वाले एग्जाम्पल से रेजोनेट कर सकते हैं कि आपका जो फियर है वो डिवाइन ला कर ही रहेगा सरफेस पर, उसको रिलीज़ कराना ही कराना है, ठीक है। अब आज ब्लॉक कर दिया तो ऐसा तो है नहीं ज़िंदगी भर आपको ब्लॉक रखेंगे, हो सकता है उस फियर से आप निकल आए तो वो एक घंटे बाद ही आपको अनब्लॉक कर दें, एक दिन बाद ही अनब्लॉक कर दें, या एक महीने बाद अनब्लॉक कर दें, क्योंकि आप फियरलेस हो गए, आपको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा। कर रखा है ब्लॉक करो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बट जब तक आपको फ़र्क पड़ेगा, आपके अंदर फियर होगा, वो सामने वाला पर्सन आपको उतना ही डराएगा, उस चीज़ पे उतना ही ट्रिगर करेगा, स्पेशली आपका डिवाइन मैस्कुलाइन, ठीक है। तो मैंने दो तरीके के आपको एग्जाम्पल दे दिए कि कैसे आप फियर में आती हैं, आप लो वाइब्रेशन में कुछ भी सोच सोच सकती हैं तो वहाँ पे मैनिफेस्ट भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है मैनिफेस्ट, पर आपको अंदर ही अंदर डर लग रहा है क्योंकि आपके अंदर वो चीज़ है, आपके अंदर वो इशू है जो आपको डरा रहा है, उसको आपको रिलीज़ करना है। कोई डिवाइन फेमिनाइन ऐसा भी सोच लेती हैं कहीं डीएम थर्ड पार्टी में ना चला जाए और कहीं उसकी मैरिज ना हो जाए, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ये लगा लगेगा कि मैंने सोच लिया इसलिए ऐसा हुआ, और ऐसा नहीं होता, आपने सोच लिया इसलिए ऐसा हुआ। आपके अंदर ये फियर है, आपके अंदर ये डर है, वो डिवाइन खुद ऐसा प्लान बना देता है कि वो चीज़ें सरफेस पे आना स्टार्ट हो जाती हैं। आपके हाथ में डिवाइन डिवाइन मैस्कुलाइन की मैरिज रोकना नहीं है। अगर किसी के हाथ में डिवाइन मैस्कुलाइन की मैरिज रोकना है तो वो है डिवाइन के हाथ में। आपके हाथ में है खुद को स्ट्रांग बनाना, खुद का इनर वर्क करना, खुद को एक डार्कनेस से लाइट की ओर लाना, खुद को पॉजिटिविटी से भरना, ठीक है। खुद को भी हील करना, दूसरों को भी हील करना, खुद को सही रास्ते पर लाना, दूसरे को भी सही रास्ते पर लाना। आपके आगे फियर कदम कदम पर आएगा, कदम कदम पर डिवाइन आपके अंदर फियर लाएगा ताकि आप उस फियर को आ, बिल्कुल हरा दो, उस फियर से डरना छोड़ दो।
राइट। तो जैसे कि मैं अपने एग्जाम्पल बताऊं, मुझे बहुत ज़्यादा पहले अंधेरे से बहुत ज़्यादा डर लगता था, बचपन से मुझे अंधेरे से बहुत ज़्यादा डर लगता था स्पेशली, ठीक है। और लड़ाई झगड़े जो, जो चीखते चिल्लाते हैं ना, क्योंकि मेरा जो फैमिली, अ, बैकग्राउंड है, ऐसी फैमिली में मैंने बर्थ लिया है जहाँ पे लड़ाई झगड़े मैं बचपन से ही देखते आ रही हूँ। और ऐसी वैसी लड़ाई नहीं, बहुत बड़ी बड़ी लड़ाई, और जो आसपास के लोग भी होते थे तो वो, अ, मोहल्ले जैसे आप लोग समझ सकते हैं, तो वहाँ पर, अ, बहुत ज़्यादा चीखना चिल्लाना, तलवारें निकल आना, कभी-कभी इन सब चीज़ों को भी मैं देखती थी <clears throat> बचपन से, तो मुझे डर नहीं लगता था वहाँ पे। बट हाँ कि ये चीज़ें हो रही हैं। बट जब से मेरा dark night of the soul चला, मुझे अगर कोई ज़रा सा चीख कर बोल दे मुझे डर लगने लगता था, या ज़रा सा भी खट हो जाता था तो मुझे डर लगता था, और अंधेरे से बहुत ज़्यादा डर लगता था, अकेले रहने से बहुत ज़्यादा डर लगता था, बहुत तरीके का डर। मैं इसलिए आपको बता रही हूँ ताकि आप लोग, आ, अपने आप से रेजोनेट कर सको और आप समझ सको कि आप ही अकेले नहीं थे इस जर्नी में, आप ही अकेले नहीं हो, हर कोई इस प्रॉब्लम से, आ, निकलता है, उस प्रॉब्लम को डील करता है। तो मैं इसलिए आप लोगों को अपनी प्रॉब्लम भी साथ ही साथ शेयर कर रही हूँ, अपना भी फियर शेयर कर रही हूँ, ताकि आप लोग डरो नहीं, आप लोग के भी अंदर हिम्मत आए कि हाँ मैं अकेली नहीं हूँ इस जर्नी में। तो मुझे बिजली कड़कने से बहुत ज़्यादा डर लगता था, प्लस अंधेरे से बहुत ज़्यादा डर लगता था, और भी कुछ सारे डर होंगे जो अभी मुझे याद नहीं आ रहे, बट डर बहुत लगता था, ठीक है। और Divine Femnine के अंदर फियर होता ही होता है, ठीक है। तो अगर आप लो वाइब्रेशन में हो आ, और आपको डर लग रहा है, आपने वीडियो सुन ली है कि नहीं सोचना नहीं, अगर मैं ऐसा सोचूंगी तो मेरे साथ ऐसा ही हो जाएगा, नहीं ऐसा नहीं, आपको उस इमोशन को पकड़ना है और आपको सोचना है कि मुझे इस बात से डर क्यों लग रहा है, और डीप जाना है, गहरे में जाना है कि इस चीज़ से मुझे डर लग रहा है और मैं इसको रिलीज़ करूँगी। इसको सोच के नहीं बैठना है। अगर मैंने डीएम के बारे में सोच लिया वो ब्लॉक कर देगा तो उधर वो सच में ही ब्लॉक कर देगा। दोनों केस हो सकते हैं, ब्लॉक भी कर सकता है और नहीं भी कर सकता है। बट आपका आपको डिवाइन यहाँ पर एक बेनिफिट दे रहा है कि आपके अंदर ये फियर है, आप इसको रिलीज़ करो। अगर डिवाइन मैस्कुलाइन आपको आज ब्लॉक कर रहा है, मेरे हाथ में है, डिवाइन मैस्कुलाइन आपको अनब्लॉक कर देगा। पर जब तक आप अपने अंदर का फियर रिलीज़ नहीं करोगे, मैं आपको और डराता रहूँगा और आप डर से आ, ऐसे ही भागते रहोगे। पर डर से भागना नहीं है, ये डिवाइन आपको एक लेसन दे रहा है, आपको कुछ सिखा रहा है, आपको स्ट्रांग बनाना चाह रहा है कि आप डीएम से कम ना रहो, ठीक है। और डीएम को भी डिवाइन उधर स्ट्रांग बनाते हैं, ऐसा नहीं, आप दोनों ही एक ही सोल हो, ठीक है, ना वो कम है ना आप कम हो। अगर आप लो वाइब्रेशन में बहुत ज़्यादा गलतियां करते हो तो उधर वो भी गलतियां करते हैं। अनअवेकन डीएम भी गलतियां करते हैं, अनअवेकन डीएफ भी गलती करती है। ऐसा नहीं है कि डीएम ही गलत होते हैं, वही मल्टीपल रिलेशनशिप में जाते हैं, वो गलत स्टेप उठाते हैं, नहीं, डीएफ भी अपनी लाइफ में बहुत सारी गलतियाँ करती है। मैं इस बात से कभी भी आ, खुद मैं इस बात से कभी भी एग्री नहीं होती कि सिर्फ डीएम ही गलत हैं, ठीक है, डीएफ भी गलत होती है कहीं कहीं पर, पर उन गलतियों को सुधारना बहुत बड़ी बात होती है, अपनी गलतियों को मानना बहुत बड़ी बात होती है। आपने सुना होगा सामने वाला अगर कोई गलती करता है हम बहुत जल्दी उसकी गलतियाँ निकाल देते हैं, ठीक है, ये बड़ी बात नहीं है, हर कोई निकाल देता है, पर अपनी गलत अपने आप गलती करना और ख़ुद की गलती को एक्सेप्ट करना और मानना कि यस मैं भी गलत हूँ, मैंने भी गलतियाँ की हैं अपनी लाइफ में, ये बहुत बड़ी बात होती है। और ये Divine Femnine के अंदर आती ही आती है। जब अवेकन के प्रोसेस में होती है, अवेकनिंग के प्रोसेस में होती है, ये सब चीज़ें वो एक्सेप्ट करती है और डिवाइन मैस्कुलाइन भी एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है। तो आपके अंदर बहुत तरीके के फियर हो सकते हैं, तो आपको डरना नहीं है, उससे भागना नहीं है, और ना ही वीडियो किसी की सुन के कि आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन लगाया आपने, आपने ऐसा सोच लिया था इसलिए आपके डीएम ने आपको ब्लॉक कर दिया, नहीं, वो आपके अंदर फियर था और वो चीज़ें आपको बार बार डराएंगी। आज आप उससे भागोगे, आज आप कहोगे नहीं मुझे सोचना ही नहीं है, ऐसा दिमाग में लाना ही नहीं, इग्नोर करना है इन सब चीज़ों को, तो कहीं ना कहीं आप निगेटिविटी अपने अंदर रख रहे हो, आपने स्टोर कर रखा है उस चीज़ को, उस फियर को, ठीक है। तो उसको सरफेस पे आने दीजिए, लिख कर रिलीज़ की, खुद को फ्री छोड़ दीजिए। और, और जब आप हाई वाइब्रेशन में होगे आपको ब्लॉक करने से डर नहीं लगेगा, आप इंजॉय कर, कर रहे होगे। अगर उन्होंने ब्लॉक भी कर रखा होगा आप देखोगे उन्होंने आपको अनब्लॉक कर दिया, क्योंकि अब आप हैप्पी हो, फियरलेस हो, हाई वाइब्रेशन में हो। तो ये चीज़ें देर में भी होती हैं, किसी के साथ जल्दी भी हो, होती हैं, जल्दी उनके साथ होती हैं जो जल्दी इस फियर से निकल जाते हैं, जल्दी फियर को रिलीज़ कर देते हैं या समझ लेते हैं, ठीक है। तो आज उनने ब्लॉक कर दिया है, आप लो वाइब्रेशन में थे, परेशान थे इसलिए, और कल आप हाई वाइब्रेशन में ज़रूर आओगे, आप उस स्टेट पे ज़रूर पहुंचोगे कि वो आपको अनब्लॉक कर ही देंगे, वो सब डिवाइन उधर कराता है, ठीक है। तो आप खुद पर वर्क करें और बिल्कुल भी डरे ना किसी चीज़ से कि मैंने ऐसा सोचा है, मैंने ऐसा किया है इसलिए ऐसा हो गया है। जो चीज़ें डिवाइन करा रहा है उसको आप नहीं चेंज कर सकते, बट आप खुद को चेंज कर सकते हो अपने इनर वर्क से, अपनी प्रेयर से, अपने विश्वास से, ठीक है। और जो लोग मेरा टेली सॉरी जो लोग मेरा फियर रिलीज मेडिटेशन लेना चाहते हैं, आप लोग मुझे at the rate love twin flame eleven eleven Telegram ID पर कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो आज ये था फियर के ऊपर, आप लोगों को डरना नहीं है, स्ट्रांग बनना है और इस जर्नी पर आगे बढ़ते जाना है, डिवाइन को सरेंडर करना है और खुश रहना है, ठीक है। तो ये था आज का वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।